द्रीम गर्ड, तो बी वेरी आउनिस, इस एन इंटर्टेनिंग फिल्म आप इस सुन को देखोगे, आप बहुत ही ज़ादा इंट्वाइ करोगे हम भाग दोर भरी जिन्दगी में कितने तनहा हैं, कितने अकेले हैं इस मुद्दे को उठाये गया है और एहसास कराये गया है कि एक true companion होना किता जरूरी है हमारी life में जरूरी नहीं है कि आप girlfriend के रूप में, boyfriend के रूप में माता, पिता, भाई, बहन, किसी भी रूप में आप companion आप ढून सकते हो हम अपनी परिशानी बताना चाहते हैं, हम अपनी खुशी जाहिर करना चाहते हैं लेकिन कोई होता नहीं हमारे पास, Instagram पे देखे या Facebook पे देख लीजिए इतने सारे friends है, लंबी-लंबी, you know, line ही लगी है लेकिन एक सच्चा साती होता है न, होना चाहिए हमारा, वो नहीं होता तो इस फिल्म में पूजा को जो character है, वो सबको ये, you know, एहसास कराती है सबकी तनहाई को दूर करती है, लड़कियों की आवाज निकालते हो या आश्मान कुराना सबकी तनहाई को दूर करते हैं, तो अच्छा है, entertaining है पंच लाइन्स भी बहुत अच्छे हैं, और फिल्म के जो सहक अलागार हैं, जैसे कि अनु कपूर, उसके अलाबा निते बेस्ट और विजयराज, इनके characters बहुत अच्छे लगेंगे आपको कोई किसी का तीन बार ब्रेक अप हो चुका है, कोई अपनी शादी सुदा जिन्दगी से परेशान है, किसी की girlfriend नहीं है, किसी की शादी तूट गई है, अमनों लोग ऐसे-ईसे जो characters है, वो परेशान है और अपनी परेशानी दूर करने के लिए, कोई ब्रह्मचारी भी है, तो अपनी परेशानी दूर करने के लिए, पूजा बॉजा जिस तरह से जो उनकी तनहाई को दूर करती है, जो सब के बीच उनका जो conversation होता है, बहुत ही entertaining है, और अपने आप में ये जो film है, एक नया concept ह और entertaining way में दिखाएगा है, तो I can say it's a watchable movie, आईशमान की बात करते हैं, तो इकना justice किया है, बहुत justice किया है, मतलब कोई भी film आती है, उस film में वो अपना जो aura है निखारते हैं वो, अपनी acting skill निखारते हैं, और इस film में भी जो comedy के साथ, last हमने उनको article 15 में देखा था, वो क् किसी film में भी आप उनको जज नहीं कर सकते हैं, मुला, अब उनको ना, कहते हैं ना कि typecast कर दिया जाता है, आश्मान खुरानों को आप typecast नहीं कर सकते हैं, किसी भी genre में वो अच्छे लगते हैं, खासतर पर comedy में तो उंदा है, जब भी वो आते हैं, उनका जो comic timing है, dialogue delivery है, बहुत ही real, authentic, मज़िदार है, और अगर आप जिन्दगी में तनहा अकेले हैं, खास तो आपको यह फिल्म देखनी चाहिए, और उसके अलावा, फिल्म के अंदर कुछ मानस पॉइंट्स भी हैं, for example, जो releases angle डाल दी जाते हैं, फिल्म के अंदर, या पर अलग अलग चीज़ों के हिसाब से, तो इस फिल्म के अंदर भी दिखाया गया है, लेकिन ऐसा नहीं की इंडेटेनिंग नहीं है, यह भी इंडेटेनिंग है, लेकिन कहीं ना कहीं खत रुकता है, वही में कहना चाहूँगा, कि इस फिल्म को 3.5 में दे सकता था, ल में दे सकता है, तो पूरे में पने कम में है, जो वो जो आपना नॉर्मल करेक्टर कर रहे हैं वो भी बधका बडिया के सक र ए और ज़ो वो दे पल कर रहे ती मोई है और दुखी प्ले करहा है लिचो अगे पूरी फिल्म स्टार्ट टु एंड तक मज़ाद है अब वेसलिए फैमिली फिल्म है यह फैमिली के साथ देखने वाली फिल्म है उसका कोई आइडिया ने बोलने है सकते ने भी हंड़ेड करो अब आप ओडियंस को क्या कहना चाहेंगे यह फिल्म जरूर देखिए बहुत ही अब फिल्म देखे निराशनी हों आप फिल्म देखे निराशनी होगे इस फोर स्टार्ट बूवी बहुत ही अच्छी है आईश्मान खुराना एक डिफरेंट डोल में नजार आ रहे है तो डेफिनिटली मतलब देखने लाएक मूवी है पूजा के कैरेक्टर में एक रोस क अच्छी जो तकलीफ होती है लोगों की उसके पोर्ट्रे किया गया है तो बहुत अच्छी मोवी है तो डोनों एक स्कीन पर अच्छे लग रहे है अजल लव एंडल यह कर रहे है तो लेकिन एक चीज कमी लगी जो है अपना नूसरत की जो आक्टिंग हो पिक अप कर नहीं कोशिव कर्ते लेकि नहीं हो रहा था अच्छी ओछ ऑवर्राल आजशमान की अच्छ बहुत ही अच्छे इंडा मान भी प्रिष कमेटी है विज बीज बीस में ऐसे मूवी में पंचे चो आपको बहुत हैं दो कैशी मूवी है लास्ट तक होल्ट करके रहे है अ चाहन पर और इस्पेशली जब वो लेडी वाला जो करेक्टर वो प्ले करते हैं उसमें तो बहुत मज़ा आया काफी बहुत कॉमेडी मुवी है और काफी अच्छा अच्छा लगा देखकर और आज कल जाधा तर कंटेंट पर काम हो रहा है तो उसमें और वी मज़ा आता देखनें पर आपको क्या लगते हैं ऐसे मुवी आगे मतलब जाधा क्लेक्शन कर पाएगी हाँ अब एक्चुली क्या है कि ओडियंस का देखने का नजरिया बदल रहा है अब जाधा तर कंटेंट पर ही फोकस होता है तो ऐसी मुवी चलेंगी आईजमान ने कितना जस्टिस किया पूरा ओडियंस में चाहूंगा कि आप ज़रूर इस मुवी को देखिए और इसलिए नहीं क्योंकि रिव्यूज अच्छा रहे है फुद भी बार जाके देखिए इसलिए जितनी आयुशमान ने मुवी करी है उसके अक और्डिंग वाली मुवी बहुत अच्छी है और आगे भी उनकी अंदरी केमेश्ट्री जो भी थे वो लोग अच्छे से वहां पर ट्रीट्मेंट जो उनकी थी बहुत ही अच्छी थी और मुवी में जो उन्होंने एक्टिंग की है वो सूपब उन्होंने जो लड़के की आवाज निकाल लिये अब बाकी कुछ तो डबिंग होगी बट उनकी जो आवाज थी मुझे तो 80% रियल ही लगी बेस्ट पार्ट क्या लगा अब बेस्ट पार्ट वो जो फणी पार्ट था जो वो कॉल से बात करते हैं उन लोगों से जो उनकी सेड्यूसिंग वोईस है कमाल अब यह और चाहूंगा कि आप आओ देखो अपने बच किया और जो उनोंने लड़की का करेक्टर किया है बहुत ही अच्छा लगा मुझे मतलब उन्नोंने कुछ करने की कोशिस किया उन ने जो कया कि मतलब पबलिक को पसंद भी आ रहा है और गाने वगण वगरा भी बहुत अच्छे हैं तो मेरे क्याल से 5 में आउट आउट बहुत बढ़िया मूवी है और आईश्मान कुराने ने दोबारा साबित किया कि उनके जैसा एक्टर उनकी चॉइस बहुत जबरदस्त है फैमिली फिल्म है इंटर्टेन्मेंट है आप बार बार देखेंगे इतनी हसी आई कि आपको कि आपका पेट में दर्द हो जाएगा और मतलब डिरेक्टर को फुल मार्क्स हैं स्क्रिप्ट, स्क्रीन प्लेट, डायलोग्स आउसम हैं और पूरी फिल्म बहुत अच्छी पूरे पलिवार के साथ आप देख सकते हैं और सुपर हिट है मैं खुद एक फिल्मेकर हूँ और मुझे बहुत इंतजार था इस फिल् पूरान की कोई फिल्मिस नहीं करता और बहुत बढ़िया फिल्म है आप सब जाके देखिए मेरा ओडियन्स एजन फिल्मेकर एजन क्रिटेक्स मेरा रिव्य हूँ है फोर ट्री एंदा हाफ और फोर स्टार मुवी बहुत ही जवर्दस्त मुवी है और फुल इंजॉय करती है अलकी पूल की डायक्शन भी बहुत ही अच्छी है फर्स्टाइम डायक्शन है सौंग दिल का टेलिफोन तो दिल का टेलिफोन ओडियन्स को क्या कहना चाहेंगे आप भी देखो फैमिली के साथ देखो फुल पैसा वसुल मुवी है यह फूर मुवी इस वेरी पैकेज है पुल ओन कॉमेडी का तड़का है बहुत अच्छी मुवी बाद करें तो दोनों में से कौन जादा है मुचे तो पूचा और सौंग सब्सक्राइब काफी अच्छी है डिरेक्शन से के जरिए राज चान डिली जे पहली बाव इस मुवी को डिरेक्शन और दिख अच्छी मुवी बहुत अच्छी थी और आईश्मान खुराना हम सबको पता है एक्टिंग बहुत अच्छी करते हैं इस वक्त इस साल या पिछले दो साल की स्ट्रिप देखे आईश्मान खुरान तो बहुत प्यारी है और ये मुवी भी बहुत अच्छी थी और स्किप बहुत प्यारी थी और खासकर कॉमेडी पंची बहुत अच्छी थी इसके अंदर तो सांग की बात करें तो कौन सांग जादा अच्छा लगा और मेंचीज वही गया था उसके लिए मुझे बहुत प्यारा नगा हो लुसरा था उसने भी अच्छा गाम किया है बट जादा उसका इंपेक्ट नहीं है वस में चीज लोग क्या है आईश्मान खुरानों को देखने के लिए जैसे कि उन्होंने दो करेक्टर निभाया है एक लड़ी का भी निभाया साथ एक अपना में जो करेक्टर वह भी नि प्रोफेश्चनल वाइस में जाओं तो मुझे क्योंकि मैं इस विल्ड से नहीं तो मुझे इतना आइडिया नहीं है बढ़ा में चीज मैं आईश्मान की एक्टिंग के लिए और डायरेक्शन के लिए तो वह चीज मुझे बहुत प्यारी लगी अब मुझे नहीं पता है म मस्ती करना चाहते हैं मस्ती वाले बंदे एंटर्टेन्मेंट वाले बंदे यह मुवी को जरूर देखने के लिए और खासकर दोस्तों के लिए के साथ देखने जरूर जाना आपको फुल आने वाला है और फाइव में फाइव देना चाहूंगा इस फिल्में तो ओड ज्यादा मस्ती फूल आने बहुत अच्छा लगा इसा आना चाहिए बहुत अच्छा लगा ऐसा इसा फिल्म होना चाहिए और बाकी सभी का करेक्टर से यह डारेक्शन राइटिंग सब कुछ चाहिए और तो ठीक टाक है ऐसा फिल्म होना चाहिए और इसा इसा फिल्म भी देखना चाहिए ओपान चाहिए